दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे तर्बूज में लगने वाले मुखे रोग और उनकी रोगथाम के बारे में और साथ ही इस वीडियो में हम तर्बूज में वाइरस डिजिज के बारे में भी बातसीत करेंगे क्योंकि तर्बूज की फसल में सुरुवाती अवस्थाओं से ही तरह तरह के किटों का अटेक होना सुरू हो जाता है जिसमें आपका white fly हुआ, threeps हुआ और mahu जैसी जो कीट होते हैं उनका अटेक सुरुवाती अवस्थाओं से ही हमें देखने को मिल जाता है और समय रहते अगर इन किटों की रोक्ताम अगर हम नहीं करते हैं तो धिरे धिरे जो बिमारी है वो वाइरस में कनवार्ट हो जाती है और एक बार तर्बूज की फसल में वाइरस का अटेक हो जाता है तो उसके बाद में आसानी से कंट्रोल भी वो नहीं हो पाता है तो दोस्तो तरबूज की सुरुवाती अवस्थाओं से लेकर और लाश्ट तक आपकी तरबूज की फसल में कौन-कौन सी बिमारियों का अटेक हो सकता है, कौन-कौन से किटों का आकर्मन हो सकता है, कौन-कौन से इस्प्रे यहां पर आपको काम बे ले रहे हैं, कम्प्लीट जानकारी के लिए आज गए वीडियो आपको complete वाज करना है चैनल पे नए हैं या सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि समय समय पे आपको खेती बाड़ी से related वीडियो मिलते रहे हैं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सुरेश और आप देख रहे हैं खेत किसान जिन जिनू दोस्तों तर्बूज की फसल में सुरुवाती अवस्थाओं में सबसे पहले रोग की यहां पे अगर हम बात करें तो सबसे पहला रोग आता है इसमें माहू का अटेक जो होता है वो क्रोप कवर के अंदर होते हैं और इस समय में फरवरी आते आते जब क्रोप कवर हम हटाते हैं उसी समय पर मोसम में होने वाले बदलाव के कारण सबसे पहला जो अटेक होता है और माहू का अटेक तर्बूज में होते ही तर्बूज की जो ग्रोथ होती है वो वहीं पर रु लिटा कलोपरीड जो 70% में आता है उसका इस्प्रे निकाल कर भी आप माहू को कंट्रोल कर सकते हैं दोस्तों माहू का अटेक जैसे ही आपको अपनी तरबूज की फसल में दिखता है तुरंत प्रभाव से आपको ये दोनु इस्प्रे मैंने जो आपको बताया है दोनु में स कोई सा भी इस्प्रे आप निकाल सकते हैं ये इस्प्रे अगर आप समय पर नहीं निकाले तो माहू का प्रकौप आपकी तरबूज की फसल में इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि तरबूज की ग्रोथ जो है वो ही पर रुख जाती है ग्रोथ आगे प्लांट नहीं कर पा जाता है और leaf minor की वज़े से भी तर्बूज का जो उत्पादन होता है वो काफी ज़्यादा परभावित हो जाता है अगर ये डिजीज एक बार ज़्यादा फैल जाती है तो उसके बाद में काफी ज़्यादा परभावित कर सकते हैं हमारी तर्बूज की फसल को तो अगर आप आपको leaf minor का परकौप कुछ एक पोदों में दिखता है या एक दो पोदों में दिखता है यानि कम दिखता है तब तक तो आपको इसमें कोई ज़्यादा step लेने की ज़रूरत नहीं होती है लेकिन अगर आपको बीमारी बढ़ती भी दिखे यानि की leaf minor का परकौप आपकी त सेक्टी साइड है आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके बाद में अगला जो attack होता है तर्बूज की फसल में वो सुन्डी का जो attack होता है वो भी काफी ज़्यादा देखा जाता है फुरूबाती अवस्थाओं में सुन्डी क्या करती है सबसे पहले पतों को खना शुर पाती है लेकिन छिलके को उपर से कुरेद कर और उसके बाद में तर्बूज की जो सेफ होती है वो बिल्कुल खराब हो जाती है कई बार आपने देखा होगा कि तर्बूज के उपर फल के उपर वाइट कलर के चक्ते से बन जाते हैं जिसकी वज़े से मंडी में तर्बूज क जो प्लांट होता है वो भी काफी प्रभावित हो जाता है लेकिन उसके बाद में फल को भी वो काफी हद तक प्रभावित कर देती है तो अगर आपकी तर्बूज की फसल में सुंडी का भी अटेक आपको देखने को मिल रहा है तो यहां पर आप एमामेक्टिन बेंजोइट क इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों इमामेक्टिन बेंजोइट को आप आठ से लेकर 10 गराम परती 15 लिटर इस्प्रे टेंक के इसाब से आप इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर आपकी तर्बूज की फसल में थ्रीप्स या वाइट फलाई और रस चूशने वाले किटों का आपको देख रहा है तो आपको अलग-अलग श्प्रे लेने की जोड़त नहीं पड़ेगी यहां पर आपको जो है सिजंटा कंपनी का एलिका नाम से इंसक्ति साइड आता है वो आप काम में ले सकते हैं जिसके अंदर थायमा थोकसम और लेमडा साइकलो थ्रीन होता है जि आपको वो भी कंट्रोल इसी से हो जाएगा तो यहाँ पर आप सिजंटा की एलिका काम में ले सकते हैं लेकिन ये दवा आपको तभी काम में लेनी है जब आपका जो प्लांट है क्रिप डेट से दो महीने का हो जाए या फिर आपकी तरबूज की फसल में ये दोनु ब्यमा अगर बढ़ जाता है जैसे आपकी तरबूज की फसल में माहू का प्रकॉप भी हो गया वाइट फलाई और थ्रिप्स का प्रकॉप भी हो गया लीप माइनर का प्रकॉप भी हो गया और अगर आप समय रहते इस परे वगरा नहीं करते हैं या प्रिवेंटिव में अगर खाड कर बाहर फैंकना पड़ता है या आप यह कह सकते हैं कि तर्बूज की फसल में अगर वाइरस का अटेक हो जाता है यानि कि मोजेक वाइरस जैसे बेमारिया है वो अगर आज आती हैं तो उसके बाद में आसानी से वो कंट्रोल नहीं होती हैं तो इसके लिए आपको क्या करना शुरुवाती अवस्थाओं में ही अगर आपको रस चूशने वाले किटों का प्रकॉप ज्यादा नहीं भी दिखता है तब भी आपको बदल बदल कर जो है हर 10-15 दिन से इस्प्रे निकालते रहना है जैसे शुरुवात में आपको एक इस्प्रे ले लेना है थायमा थो अगर आपको तर्बूज की फसल में दिखता है तो यहां पर आप डेलिगेट ले सकते हैं कहने का मतलब है कि प्रवेंटी में आप बदल बदल कर यह जो है 10-15 दिन से इस्प्रे इंसेक्टी साइड के निकालते रहेंगे तो आपकी तर्बूज की फसल है वो बिमारियों से दूर रहेगी और वायरस का जो खत्रा है वो भी आपको देखने को नहीं मिलेगा उसके बाद में दोस्तों जैसे ही हमारी तर्बूज की फसल फरूटिंग अवस्था में आती है तो उसके बाद में असली बेमारी जो है वो शुरू होती है और वो होती है फ्रूट हमारी तर्बूज की फसल में उस समय होता है जिस समय हमारी तर्बूज की फसल फरूटिंग अवस्था में होती है छोटे छोटे फल बनने जैसे ही शुरू होते हैं फ्रूट फलाई उनको डिमेज कर देती है कई बार आपने देखा होगा जैसे फल छोटे छोटे बनने उनमें अगर fruit fly अंडा देती है तब वो तो ज्यादा defect नहीं होते हैं, काने होकर ही रह जाते हैं, लेकिन छोटी अवस्था में ही ऐसे ही फल निमटता है और उसी समय fruit fly का attack उस पे हो जाता है, तो फल शूक कर और जड़ जाता है, मतलब कि fruiting अवस्था में फल मक्ही का जो attack ह जावन हो सकता है, अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि फल मक्ही की वज़े से तरबूज की फसल में कितना ज्यादा नुक्सान हो सकता है, इसकी रोक थाम के लिए आपको क्या करना है, जो फल मक्ही trap आते हैं, वो आपको जग़जगे लगा देने हैं, यानि कि एक बाहियों से काफी बड़ी गलती हो जाती है, वो भी मापको यहां पर नोट करवा देता हूँ, यूगि दोस्तों फल मक्ही जो trap होते हैं, वो दो तरह के आते हैं, एक तो आता है सिर्फ fruit fly trap, जो कि फल दार पोधों में लगाया जाता है, सिर्फ उन्हें में काम करेगा, आपको वही लगाना है, fruit fly जो trap होता है, वो फल दार पोधों में काम करता है, और तर्बूज की फसल, या किसी भी तरह की सबजियों की फसलों में अगर आप लगा रहे हो, यहां पर जो vegetable fruit fly के नाम से trap आता है, वो आपको काम में लेना है, कई बार काफी किसानवाई गलती क कर देते हैं, सबजियों की फसलों में, जो fruit fly trap होता है, जो फल दार पोधों में लगा जाता है, वो लगा लेते हैं, और उसके बाद में result उनको नहीं मिलता है, तो यह गलती आपको बिल्कुल नहीं करने है, जो fruit fly trap आज जो vegetables के लिए आते हैं, वो ही आपको खरीदने है, क् और वो लूद आता है, और वो लूद जो होता है, वो अलग लगाता है, यानि कि आपकी घुटफूलाइ होती है, वो पोधों की जो fruit fly अलग होती है, और vegetables में जो fruit fly आती है, वो अलग आती है, तो दूश्तो multiflogbies trap और vegetable fry trap में क्या फर wholky में आपको दिखा, मेरे पास दोणो पड़े हुए है यह देखिए यह हमारा fruit fly trap जो कि जो फलदार पूदे होते हैं उनमें लगाया जाता है जैसे मोस्मी पगरा की जोалась होते हैं उनकी जो fruit fly होती है वौ कि इस तरह की होती है उसमें यह लगाया जाता है जिसमें साफ़साफ लिखा हुआ fruit fly trap मतलब होता है यह दिखने में महज एक लकडी का टुकड़ा आपको दिख रहा होगा लेकिन यह पलाई का टुकड़ा है जिसको लूर के अंदर डुबो के निकाला जाता है उसके बाद में लूर की समाइल इसके अंदर रह जाती है और इसे समाइल के कारण फूर्ट फ्लाई था फिर मैंने इसको चेंज करवाया यह लूर जो था यह मने मंगवा लिया बाकि यह डब्बे चारपांच साल से चल रहा है लूर हम हर साल इनका मंगवा लेते हैं डब्बे वही रहते हैं और यह देखे जो लूर होता है वह कुछ इस तरह का आता है जब पैकिंग में आप तो लूर पे भी साफ साफ लिखा होगा वेजी टेवल फ्राइल लूर साफ साफ लिखाना तो इस तरह का आप फ्रक थोड़ा देखकर और उसके बाद खरीदेंगे तो आपको बेहतर रिजल्ट मिलेंगे तो कहने का मतलब है कि आपको अपनी तर्बूज की फसल में जब भ लगी तो वीडियो को लाइक शेर कर दीजिएगा चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरू कर लिजिएगा मिलता है किसी नए वीडियो में ने टोपिक के साथ तब तक के लिए जै हिंद्र